आज बनाऊँगी एक ऐसा स्टार्टर जो सदाबहार है, crispy corn. जी हाँ, जब भी भूख लगे या जब भी कुछ चटपटा खाना हो तो बहुत आसानी से बन जाने वाली ये चटपटी सी रेसिपी sweet corn की, और बरसात में तो बहुत ही मज़ेदार लगती है। इस स्टार्टर रेसिपी को चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। मैं Beenu Jaiswal, मेरे चैनल Curry Sauce में आपका स्वागत है। यहाँ मैंने फ्रोज़न corn लिया है, आप चाहें तो फ्रेश corn से भी इसे बना सकते हैं। यहाँ पर उबलते हुए पानी में हम नमक डालेंगे। जब भी कोई चीज़ उबालें तो नमक ज़रूर डालें थोड़ा सा। और यहाँ पर मैंने इस तरह बर्फ़ में जमे हुए corn को डाल दिया है और तेज़ आंच पर इसे उबलने का हम इंतज़ार करेंगे। तो जब एक उबाल अच्छी तरह से आ जाए, corn हमारे थोड़े फूले फूले से हो जाएं, तब इन्हें हम छान लेंगे इस तरह से छन्नी से। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इसे तरह छान लिया छन्नी से। और अब इसे हम एक बर्तन में रखेंगे। तो corn देखिए ये फूल गए हैं और यहाँ पर मैंने इसे एक बर्तन में रख लिया है। अब सारे corn को इसी तरह से छान करके हम बर्तन में रखेंगे और गरम-गरम corn में ही सारी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून काली मिर्च, एक बड़ा चम्मच कॉर्न स्टार्च और एक बड़ा चम्मच मैदा। गरम-गरम corn में इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो एक फ़ायदा होता है कि गरम corn में जब भी हम कॉर्न स्टार्च या मैदा लगाते हैं तो वो बहुत जल्दी पकड़ लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी कोटिंग बहुत अच्छी होगी और crispy corn हमारे बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार होंगे। तो इस तरह से एक कोट मैंने लगा दिया है, दूसरा कोट भी हम लगाएंगे। कॉर्न स्टार्च एक बड़ा चम्मच और मैदा फिर लगाएंगे और दोबारा हम इसे अच्छी तरह से कोट करेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो इस बात का ध्यान रखना है कि गरम-गरम corn में ही हम कॉर्न स्टार्च और मैदे को लगाएंगे और दो बार जब हम कोट करेंगे अच्छी तरह से तभी हमारे crispy corn जो है बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हो गए। और दो लेयर लगने से ये इस तरह से अच्छी तरह से कोटिंग भी हो जाते हैं। तो इसे अब हम साइड में रखते हैं कोट करने के बाद और फिर हम कट कर लेते हैं यहाँ पर सब्जियों को। तो यहाँ मैंने शिमला मिर्च, दो प्याज और अदरक और हरी मिर्च और लहसुन लिया है। इसे हम बारीक बारीक सा कट करेंगे। तो चाहे आप चॉपर से कट कर लें या इसे आप चाकू से भी कट कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत बारीक बारीक कट करना है। तो सबसे पहले शिमला मिर्च के बीजों को निकाल लेंगे और इसे हम बारीक बारीक सा चाकू से ही कट करेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब यहाँ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, प्याज सबको मैंने बारीक कट कर लिया है। अब यहाँ corn को हम एक छन्नी में डालेंगे और थोड़ा इस तरह से छान लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा मैदा हो, एक्स्ट्रा कॉर्न स्टार्च हो, वो झर करके निकल जाए। उसके बाद यहाँ गरम तेल करेंगे और इस तरह से हमने corn को यहाँ डाल दिया है। ध्यान रखेंगे कि अगर corn फटने लगे तो एक प्लेट से ढक करके इसे फ्राई करें। अगर नहीं फट रहे हैं तो आप इसे इस तरह से टर्न करते हुए हल्के हाथों से फ्राई करें और इस तरह से बबल जब शांत हो जाएंगे, क्रिस्पी हो जाएंगे corn, तब इन्हें हम निकालेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन corn हो चुके हैं। इन्हें निकाल करके हम एक टिश्यू पेपर पर रख देंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल इसका सूख जाए। Corn बहुत अच्छी फ्राई हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच सोया सॉस और यहाँ लेंगे एक चम्मच ही केचप, टमाटो केचप है ये, और इन सबको अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। यहाँ हमने एक पैन ले लिया है और इसे अच्छी तरह से गर्म करेंगे। एक बड़ा चम्मच तेल मैंने डाला है और तेल को भी फुल फ्लेम पे गरम कर लेंगे। लहसुन कटा हुआ, हरी मिर्च और अदरक जो बारीक कट करके रखा था हमने, उसे तब तक पकाएँगे जब तक इसका कच्चापन ख़त्म नहीं हो जाता है। अब इसमें प्याज डाल देंगे बारीक कटा हुआ और शिमला मिर्च भी डाल देंगे। और यहाँ पर फुल फ्लेम पे सब्जियों को कुछ इस तरह से पकाएँगे कि इनका क्रंचीपन बिल्कुल भी ख़त्म नहीं होना चाहिए और इस तरह से फटाफट से इसे मिक्स करेंगे। आप चाहें तो चाइनीज़ कढ़ाई में इसे बना सकते हैं। यहाँ पर वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च, वन फोर्थ चम्मच नमक डाल करके इसे फटाफट से मिक्स करेंगे फुल फ्लेम पर ही और इसे बीच में जगह बनाएँगे कुछ इस तरह से और डाल देंगे यहाँ पर सॉस को जो हमने मिक्स करके रखा है। सॉस को हम बीच में डालकर इसे अच्छी तरह से कैरमलाइज करेंगे, तभी स्वाद निखर के आएगा। और फिर इसे सब्जियों में मिक्स करेंगे। अब हम डाल देंगे कॉर्न को और बिना देरी किए इसे फुल फ्लेम पे फटाफट मिक्स करेंगे और अब गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे, क्योंकि बहुत देरी तक पकाने से सब्जियाँ सॉफ्ट हो जाएँगी और हमारे कॉर्न जो है वो सॉगी हो जाएँगे। तो यहाँ पर अब बिना देरी किए इस चटपटी सी स्टार्टर रेसिपी को हम प्लेटिंग करते हैं और इसे मैंने एक बड़े से प्लेट में डाल दिया है और बिना देरी किए इसे हम फटाफट से खाना शुरू करते हैं, क्योंकि जितना देरी आप इसे रखेंगे उतना ही ये सॉगी होते जाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही चटपटी, बहुत ईजी सी ये corn recipe ज़रूर बनाइएगा आप और कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। फैमिली और फ्रेंड में शेयर करिएगा मेरी वीडियो और मेरी वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।